Hello everyone, welcome to the channel Agricultural Studies. मेरा नाम है दिवाकर खत्री और आज का ये जो वीडियो है, इस वीडियो के दौरान हम Entomology सब्जेक्ट के एक course title pest of crops and stored grains and their management की एक topic insect pest of cereal crops के बारे में बात करने वाले हैं। Cereal crops के अंदर हम बात करने वाले हैं rice, sorghum और maize. तो इन पे जो मेजर insects लगते हैं तो उनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। इस बातचीत के दौरान हम जानेंगे कि इन मेजर इंसेक्ट के साइंटिफिक नेम क्या होते हैं, इनकी family, इनके order क्या होते हैं और साथ में इनकी डैमेज की वजह से कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो हमें इनके बारे में पता होनी चाहिए एग्जामिनेशन पर्पज से, तो उनके बारे में भी इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं। और साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो से पहले मैं पॉलीफेगस इंसेक्ट पेस्ट पे ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूँ। उन पॉलीफेगस इंसेक्ट पेस्ट के अंदर मैं लोकस्ट, टर्माइट, वाइट ग्रब और साथ में रेड हेरी कैटरपिलर, इनके ऊपर ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो उनके लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं, आप चाहें तो उन लिंक्स को यूज़ करके उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इंसेक्ट पेस्ट ऑफ rice के बारे में। मतलब rice के अंदर कौन-कौन से पेस्ट लगते हैं तो उनके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए rice की जो क्रॉप है उसके ऊपर बहुत सारे अलग-अलग तरह के insects लगते हैं, लेकिन ये हमारा जो कोर्स है ento311 है ना, तो इसके अंदर हमें तीन मेजर insects के बारे में पढ़ना है। तो उनमें जो तीन मेजर इंसेक्ट हैं उनको एक टेबुलर फॉर्म के अंदर मैंने यहाँ रिप्रेजेंट किया है। तो इससे आप इनके साइंटिफिक नेम, order और family एक साथ याद कर सकते हैं। जैसे कि अगर हम देखें तो सबसे पहला इंसेक्ट जो है वो है brown plant hopper. Brown plant hopper है, Plant Hopper है, इसे हम शॉर्ट में बीपीएच भी कहते हैं। बीपीएच जिसे कहते हैं, इसका साइंटिफिक नेम की अगर हम बात करें तो ये है nilaparvata nugens. Scientific name में आप ऑलरेडी जानते हैं कि जो फर्स्ट नेम है वो जीनस होता है, फर्स्ट वर्ड जो होता है वो जीनस को रिप्रेजेंट करता है और जो सेकंड वर्ड होता है वो स्पीसीज को रिप्रेजेंट करता है। तो जीनस और स्पीसीज, तो जीनस इसका nilaparvata है और स्पीसीज ल्यूजेंस है। order की अगर हम बात करें तो यहाँ order देखा जाता है हेमिप्टेरा। nilaparvata nugens का जो order है वो हेमिप्टेरा है और family जो है वो है डेल्फिसिडी। ओके, उसके बाद हम इस वीडियो के अंदर जो आगे डिटेल्स के अंदर इनकी स्टडी करेंगे तो उसमें जो सेकंड इंसेक्ट है वो है yellow stem borer. Yellow stem borer का साइंटिफिक नेम है सिर्पोफोगा इंसर्ट्यूलस। सिर्पोफोगा इंसर्ट्यूलस और वहीं इसका order की अगर हम बात करें तो यह है लेपिडोप्टेरा और जो family है वो है क्रैम्बिडी। तीसरा जो इंसेक्ट है वो है rice hispa. Rice hispa का साइंटिफिक नेम काफी इंटरेस्टिंग लगता है मुझे, rice hispa डिक्लेडिस्पा, क्योंकि राइम करता है ये। तो rice hispa Dicladispa armigera, Dicladispa armigera इसका क्या है, साइंटिफिक नेम है। और वहीं order की अगर हम बात करें तो इसका order जो है वो है कोलियोप्टेरा और family जो है वो है क्राइसोमेरिडी। ओके, तो चलिए अब हम rice के insects के अंदर सबसे पहले इंसेक्ट के बारे में बात करते हैं, जो कि है brown plant hopper. Brown plant hopper BPI जिसे शॉर्ट में कहते हैं हम। तो इसका scientific names आप ऑलरेडी जान चुके हैं, जो कि है nilaparvata nugens. इसका जो order है वो है हेमिप्टेरा और जो उसकी family है वो है डेल्फिसिडी। इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस देखा जाता है। तो इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस देखा जाता है तो इसका मतलब लाइफ में सिर्फ तीन ही स्टेजेस होती हैं, वो कौन सी? तो हम देखते हैं eggs, nymph and then of course adults. तो निम्फ क्या होते हैं आप ऑलरेडी जानते होंगे कि ये एडल्ट्स के ही इमेच्योर फॉर्म होते हैं। ओके, तो इसके अंदर हम देखते हैं इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस देखा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ अगर मूव करें तो यहाँ जैसे कि आप देख सकते हैं कि both the nymph and adults cause damage by sucking sap from the leaves which turns yellow. हम देखते हैं कि यहाँ डैमेजिंग स्टेजेस कौन सी हैं, तो ये जो निम्फ हैं और एडल्ट हैं वो दोनों ही वास्तव में डैमेजिंग हैं। क्यों? क्योंकि ये लीफ के अंदर से सेल सैप जो होता है, मतलब जो कोशिका रस होता है उसको चूस लेती हैं, जिस वजह से हम देखते हैं जो लीव्स होती हैं वो येलो कलर की पड़ जाती हैं। ओके, तो इस वजह से हम देखते हैं निम्फ और एडल्ट दोनों ही डैमेजिंग स्टेजेस होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ अगर, अगर हम मूव करें तो देखिए, if the insect attack during the early stages of growth the entire plant may dry up. अगर जल्दी हो जाता है अटैक तो फिर पूरा एंटायर प्लांट जो है वो जल्दी से सूख जाएगा, खत्म हो जाएगा। The population increase very rapidly and the rice field start drying up in patches known as the hopper burn. Hopper burn जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है। क्यों? क्योंकि हॉपर, Brown Hopper, तो ये जो Brown Hopper एकदम बर्न वाली स्टेज लेके आ रहा है। बर्न मतलब आप जानते हैं जलने वाला। तो इस जब इनका ज़्यादा अटैक हो जाता है किसी फील्ड में, तब हम जब दूर से देखते हैं तो ऐसा लगता है कि किसी फील्ड का पर्टिकुलर हिस्सा जल चुका है, बर्न हो चुका है, है ना। तो इसलिए मैंने यहाँ पे रेड कलर से इसे इंपॉर्टेंट के रूप में लिखा है कि ये यहाँ हॉपर बर्न स्टेज देखी जाती है। <clears throat> तो इसे सिम्टम्स के रूप में आप याद रखेंगे कि यहाँ हॉपर बर्न स्टेज देखी जाती है। <clears throat> और हम इसकी यील्ड लॉसेस के बारे में बात करें तो इनका अटैक हम देखते हैं यील्ड लॉसेस 10 टू 70% हो सकता है, इतना ज़्यादा गिरावट आ सकती है, है ना। गिरावट कैसे आ सकती है आप मेरे ख्याल से समझ चुके होंगे कि भाई जब हॉपर बर्न स्टेज आ रही है, लीव्स जो है येलो पड़ रही हैं, तो मतलब लीव्स पे अटैक हो रहा है, तो मतलब क्या कह सकते हैं हम, फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगा, प्लांट की मेन मैकेनिज्म, बहुत इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म नहीं हो पा रही, तो ऑफकोर्स आगे जो भी फर्दर चीज़ें हैं वो नहीं हो पाएंगी, तो दाने जो हैं वो कम बनेंगे और कुल मिला के यील्ड जो है वो काफ़ी लॉस होगा। तो हम देखते हैं 10 टू 70% तक लॉसेस देखे जाते हैं। लास्ट पॉइंट की अगर हम देखें तो वो है this insect is the known to transmit the grassy stunt virus disease of rice. काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये कि जो वायरस की डिजीज़ होती है, वायरल डिजीज़ कौन सी, grassy stunt. Grassy stunt मेरे ख्याल से आप जानते होंगे कि पौधे का साइज जो है वो स्टंट यानी कि बौना रह जाता है और एकदम ग्रासी अपीयरेंस हो जाता है, है ना, घास सा दिखाई देता है, सूखा सा दिखाई देता है। तो उस स्टेज वो जो डिजीज़ होती है उसका एजेंट कौन सा है, तो हम देखते हैं Brown Plant Hopper ही है। तो इस तरह से छोटे क्वेश्चन के रूप में भी हमसे पूछा जा सकता है कि जो Brown Plant Hopper है वो किस डिजीज़ का वेक्टर है, तो हम देख सकते हैं ये grassy stunt virus disease का वेक्टर है। ओके, तो चलिए अब सेकंड इंसेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं जो कि है Yellow Stem Borer. नाम से ही आप समझ सकते हैं, येलो मतलब पीले रंग का होगा, स्टेम मतलब तने को छेदक मतलब वो बॉर करेगा, है ना। तो हम देखते हैं तने के अंदर जो है इसका अटैक देखा जाता है। तो देखिए इसका जो order है, अच्छा इसका साइंटिफिक नेम आप ऑलरेडी जान चुके थे क्या है, वो है सिर्पोफोगा इंसर्टुलस। ओके, और order जो है वो लेपिडोप्टेरा है और family जो है वो है क्रैम्बिडी। ओके, अभी जो लेपिडोप्टेरा है इसके अंदर हम देखते हैं बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप के माउथ ऑर्गन्स देखे जाते हैं और इनका जो life cycle है तो हम देखते हैं वहाँ कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस देखा जाता है। ओके, जनरल चीज़ों के रूप में आपको याद होनी चाहिए। family इसकी क्रैम्बिडी है। अब देखिए इसका जो मेन डैमेजिंग हम देखते हैं स्टेज है, सबसे ज़्यादा जो डैमेज कॉज करती है वो है इनके कैटरपिलर्स। कैटरपिलर्स मेरे ख्याल से आपने अगर पिछले पहले का वीडियो देखा है तो उसमें आप जान चुके होंगे कि कैटरपिलर उन लार्वा को कहते हैं हम जो कि मॉथ या बटरफ्लाइज के होते हैं। बटरफ्लाई या मॉथ के जो लार्वा हैं उनको हम कैटरपिलर कहते हैं। तो ऑफकोर्स ये जो सिर्पोफोगा इंसर्टुलस है वो भी वास्तव में एक तरह का मॉथ ही तो है। तो इसके अंदर जो लार्वा स्टेज है वो कैटरपिलर है। अभी जो कैटरपिलर है वो सबसे ज़्यादा क्या करता है, डैमेज कॉज करता है। तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, the caterpillars alone are destructive and when full grown they measures about 20 millimetre. सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव फॉर्म यही है और इनकी जो लेंथ है वो हम देखते हैं 20 मिलीमीटर, मिलीमीटर तक होती है। एंड आर डर्टी वाइट और ग्रीनिश येलो हैविंग ब्राउन हेड। कैसा होता है ये लार्वा देखने में, तो हम देखते हैं dirty white and yellow greenish yellow, साथ में इसका जो हेड होता है वो भूरे रंग का मतलब ब्राउन कलर का देखा जाता है। नेक्स्ट लाइन की अगर हम बात करें तो the larva feed inside the stem causing drying of the central shoot और द डेड हार्ट। काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, जैसा कि आपने पिछले इंसेक्ट के रूप में इंपॉर्टेंट क्या याद कर लिया होगा दिमाग में, हॉपर बर्न, तो यहाँ आप याद कर लीजिए डेड हार्ट। क्यों? क्योंकि Yellow Stem Borer जो है वो जो मेन स्टेम है पौधे का उसके अंदर ये नीचे से देखेंगे ऊपर की तरफ लगातार जो उसको डैमेज पहुंचाता जाएगा और उस वजह से वो स्टेम जो है वो पूरा हम देखते हैं कि ड्राई हो जाएगा और ख़त्म होने लगेगा। ड्राई होकर ख़त्म होने के बाद हम देखते हैं एकदम सूखा सा नज़र आता है, उसको अगर हम पकड़ के ऐसे अलग भी करें तो आसानी से अलग हो सकता है उस पौधे में से वो, है ना। तो उस स्टेज को हम क्या कहते हैं, डेड हार्ट कहते हैं, क्योंकि मेन उस पौधे का हार्ट मतलब सबसे मेन पार्ट क्या है, हार्ट ही तो उसका स्टेम ही तो है, वही डैमेज हो गया तो मतलब डेड हार्ट, तो इसलिए इस स्टेज को हम डेड हार्ट कहते हैं। और वहीं अगर हम देखें द फीमेल्स, मतलब एडल्ट स्टेज की कुछ खास बातें अगर देख लें, the female moth is bigger than the male and has a central centrally situated black spot on each of the four wings. इनके जो आगे के विंग्स होते हैं, फोर विंग्स, वहाँ एड, एडल्ट फीमेल जो होती है उसके अंदर ब्लैक कलर के डॉट्स देखे जाते हैं। साथ में आप जैसा कि इमेज में भी देख सकते हैं कि इनके आगे स्नाउट भी देखी जाती है, मतलब सूंड सी जो होती है ना, आगे का हिस्सा जो होता है वो स्नाउट भी जो है इंसेक्ट में देखी जाती है। और लास्ट एक लाइन और देख लेते हैं कि in young plants and drying of the panicles, मतलब यंग प्लांट्स जो होते हैं वहाँ पेनिकल्स जो होते हैं वो सूखने लगते हैं इनके अटैक की वजह से। एंड द ओल्डर प्लांट्स के अंदर हम वाइट ईयर्स देखते हैं, जो ईयर्स हैं वो कंप्लीट वाइट रंग के हो जाते हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि ये जो Yellow Stem Borer है वो काफ़ी डैमेज पहुंचाता है किसको, rice की क्रॉप्स को। तो चलिए अब तीसरे इंसेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं जो कि है Rice Hispa. नाम याद हो गया होगा आपको, Rice Hispa, डिक्लेडिस्पा, है ना। तो डिक्लेडिस्पा आर्मीजेरा इसका साइंटिफिक नेम होता है और इसका जो order है वो है कोलियोप्टेरा और इसके अंदर जो family, किस family में आता है तो हम देखते हैं ये क्राइसोमेलिडी family के अंदर इसे रखा गया है। अब देखिए जो ये Rice Hispa है एक तरह का बीटल है, है ना, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। The adult is a small bluish black beetle measuring of 5 millimetre in the length. इसकी लेंथ बहुत छोटी, मतलब 5 मिलीमीटर लेंथ में देखे जाते हैं। And is recognized by numerous short spines on the body. और बॉडी पे इसके हम देखते हैं कांटे से निकले हुए दिखाई देते हैं, क्लियरली आप इमेज में देख भी सकते हैं, तो वो दिखाई देते हैं। The eggs are embedded in the leaf tissue towards the tip. खास बात यह है कि the eggs are embedded in the leaf tissue. अब यहाँ जो एग्स होते हैं वो लीव्स की टिश्यूज में दिए जाते हैं और उसके बाद उनकी हैचिंग जब होगी तो बीटल्स में से क्या बाहर आएगा, तो आप जानते होंगे कि बीटल्स जो होते हैं उनमें से ग्रब्स बाहर आते हैं। तो बीटल्स के लार्वा को हम ग्रब कहते हैं। तो जो ग्रब्स बाहर आएंगे वो अब क्या करेंगे, इनके डैमेजिंग होंगे, है ना। तो देखिए on hatching the young grubs feeds as leaf miner and between the upper and the lower epidermis. Leaf की अपर एंड लोअर एपिडर्मिस के बीच में से वो क्या है, ये इंसेक्ट जो है वो डैमेज पहुंचाता है, वो उसे खत्म करेगा। अब लीफ पे इस तरह का जो डैमेज होगा तो ऑफकोर्स फोटोसिंथेसिस इफेक्ट होगा और उससे ऑफकोर्स प्लांट की ग्रोथ पे बहुत बुरा असर पड़ेगा। तो देखिए the attacked leaves turns membranous showing the characteristic of blister and blotch. अब ये जो आ, आ, लगातार वो आगे बढ़ता हुआ जो इंसेक्ट है आ, पत्ती के अंदर, तो लीफ के अंदर आगे बढ़ता हुआ तो हम देखते हैं लीफ के एकदम एंड पे ब्लॉचेस या ब्लिस्टर्स देखे जाते हैं, मतलब छाले सा स्ट्रक्चर बना हुआ दिखाई देता है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि Rice Hispa के अंदर इस तरह से डैमेज देखा जाता है लीव्स के अंदर। Later on attack leaves wither and die, और उसके बाद लीव्स फोटोसिंथेसिस वगैरह ही नहीं हो पा रहा है, इस तरह से डैमेज हो जाने की वजह से विदर मतलब सूख के ख़त्म हो जाती है। ओके।
तो इस तरह से अब तक हम rice के तीनों मेजर insects के बारे में बात कर चुके हैं। तो अब हम बात करने वाले हैं sorghum शूट फ्लाई के बारे में, जिसे हम या कह सकते हैं jowar शूट फ्लाई, है ना। तो इस मक्खी के बारे में क्या पढ़ने वाले हैं कि इसका साइंटिफिक नेम जो है वो है एंथ्रीगोना सुकाटा। एंथ्रीगोना सुकाटा इसका साइंटिफिक नेम है। और वहीं order की अगर हम बात करें तो इसका जो order है वो है Diptera. Most of these flies जो हैं वो इसी order के अंदर रखी गई हैं जो कि है डिप्टेरा। और family की अगर हम बात करें तो यहाँ हम देखते हैं म्यूसिडी जो family है, और साथ में इसका एक दूसरी family भी लिखी गई है जो कि है एंथोमाइडी। दोनों ही फैमिलीज़ को आप याद रखेंगे क्योंकि कई जगह हम देखते हैं म्यूसिडी family लिखी है, कहीं एंथोमाइडी लिखी है, तो दोनों को ही याद कर सकते हैं। एंथोमाइडी ऐसे याद रह सकता है कि एंथ्रीगोना सुकाटा की एंथोमाइडी, तो इस तरह से दोनों सेम सेम है, एंथो एंथो करके, तो याद रहेगा आपको। host range की अगर हम बात करें तो यहाँ ये अलग अलग कौन से पौधों पे लगती है, तो maize, रागी, बाजरा, rice, वीट और वेरियस टाइप ऑफ ग्रासेस वाली क्रॉप्स जो हैं उनके अंदर इसका अटैक देखा जाता है। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस देखा जाता है। कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस आप ऑलरेडी जानते हैं, जहाँ एग्स से लार्वा निकलते हैं, लार्वा से प्यूपा और प्यूपा से एडल्ट स्टेज आ जाती है। तो यहाँ एग से जो लार्वा निकलते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, स्पेशली maggots कहते हैं। क्लियर हो जानी चाहिए अब तक आपको ये बात, क्योंकि मैं न जाने कितनी बार रिपीट कर चुका हूँ इस चीज़ को कि जो बीटल्स होते हैं उनके जो लार्वा होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, तो ग्रब्स कहते हैं। मॉथ और बटरफ्लाई के जो लार्वा होते हैं उन्हें हम कैटरपिलर कहते हैं, और फ्लाई जो होती हैं, मक्खियाँ जो होती हैं, उनके जो लार्वा होते हैं उन्हें मैगट कहते हैं। तो अब ये जो maggots हैं वो निकलते हैं एग्स में से, देन वो प्यूपा स्टेज के अंदर जाते हैं। अच्छा, डैमेजिंग स्टेज कौन सी है, तो हम कह सकते हैं मैगट ही है। maggots जो है वो डैमेज पहुंचाएगा पौधे के अंदर, और उसके बाद प्यूपा एक प्यूपा बना लेगा जो कि डॉर्मेंट स्टेज होगी इनकी, और आफ्टर अ सम टाइम वो डॉर्मेंट रहने के बाद उसी पौधे में से वो बाहर निकल आएगा, है ना, अपनी प्यूपा स्टेज को तोड़कर एडल्ट के रूप में बाहर निकल के आएगा। एडल्ट कौन सा है आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, जो कि है इस तरह से sorghum शूट फ्लाई के रूप में। ये जो मक्खी है, जो डोमेस्टिक घरों में जो मक्खियाँ होती है लगभग सेम वैसी ही दिखाई देती है, बस फ़र्क इतना होता है कि साइज़ में थोड़ी छोटी होती है और इसका जो आगे हेड है वो थोड़ा ऑरेंजिश टाइप का दिखाई देता है। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें, as the maggots feed on the main stem the growing point is destroyed and by the time they pupate the plant is almost dead. मतलब हम देखते हैं maggots जो होते हैं वो क्या करते हैं, मेन स्टेम के अंदर डैमेज पहुंचाते हैं, ग्रो करते जाते हैं लगातार, और उसके बाद देखते हैं by the time they pupate, और कुछ टाइम के बाद वो उसी पौधे के अंदर ही क्या करते हैं, प्यूपेशन कर देते हैं, मतलब प्यू, प्यूपा बनाते हैं, and the plant is almost dead, जब तक प्लांट लगभग डेड हो चुका होता है। और इस स्टेज के बाद भी हम देखते हैं कि the young plant shows typically dead heart symptom, और ऐसा हो जाने से मेन स्टेम के अंदर ही तो ये सब कुछ हो रहा है, शूट मतलब स्टेम की बात ही हो रही है, तो इस वजह से हम देखते हैं प्लांट के अंदर डेड हार्ट स्टेज देखी जाती है।
ओके, डेड हार्ट के बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। डेड हार्ट वापस आ चुका है कहाँ, Yellow Stem Borer के बाद वापस हम कहाँ पढ़ रहे हैं, तो sorghum Shoot Fly के अंदर देख रहे हैं डेड हार्ट स्टेज देखी जाती है। ओके, तो एक लास्ट लाइन के बारे में और बात कर लेते हैं जो कि है when the attack plants are somewhat older tillers are produced which mature late later than the main crops. मतलब अगर अटैक प्लांट जो होता है उसके अगर हम उसको प्रोसीड होने देते हैं, अगर वो बढ़ता जाता है तो उसके अंदर टिलरिंग जो है वो लेट होती है। और हम देखते हैं the total loss in the yield is sometimes as high as 60%, और हम देखते हैं 60% तक भी इस मक्खी की वजह से डैमेज देखे जा सकते हैं। ओके, तो चलिए अब लास्ट इंसेक्ट के बारे में और बात कर लेते हैं जो कि है jowar या Maize Stem Borer. Jowar या Maize Stem Borer मतलब ये jowar और Maize दोनों पर ही इसका अटैक देखा जाता है। स्टेम बोरर है तो मतलब स्टेम को बीच में से खत्म करने लगेगा ये इंसेक्ट। ओके, तो इसका साइंटिफिक नेम की अगर हम बात करें तो वो है काइलो पार्टिलस, और order जो है इसका वो है लेपिडोप्टेरा, family जो है वो है क्रैम्बिडी। लेपिडोप्टेरा पहले भी आया था, तब आपको मैंने बताया था। लेपिडोप्टेरा के जो इंसेक्ट हैं उनके अंदर कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस देखा जाता है। तो अब देख लेते हैं इसके अंदर life cycle में ही यहाँ लिखा है कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस देखा जाता है। वहीं अगर हम host range की बात कर लें तो इसके अंदर Maize, Sorghum, शुगर केन, बाजरा, इस तरह से अलग अलग क्रॉप्स पे भी इसका अटैक देखा जाता है। ओके, वहीं अगर हम life cycle के अंदर, जैसा कि आप जानते हैं कि लाइफ स्टेजेस के अंदर चार मेन स्टेजेस होती हैं, ऑलरेडी आप जानते हैं एग, लार्वा, प्यूपा, एडल्ट, बार बार रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन पर्टिकुलर इनका जो टाइम पीरियड होता है कि भाई एग से कितने टाइम्स बाद हम देखेंगे कि लार्वा बाहर आएंगे या कह सकते हैं कैटरपिलर बाहर आएंगे, तो उसका टाइम पीरियड आप जो स्क्रीन पे life cycle देख रहे हैं उसे देख सकते हैं। और मेन बात जो इंपॉर्टेंट है वो क्या है, it infects the crop a month after sowing, मतलब सोइंग के एक महीने बाद इसका अटैक देखा जाता है। खास बात है इस तरह से, क्यों? क्योंकि देख लीजिए कि जो आपने पहले जो इंसेक्ट के बारे में जाना जो कि था jowar शूट फ्लाई, उसका अटैक हम देखते हैं बहुत जल्दी हो जाता है क्रॉप में, मतलब एक महीने के अंदर अंदर ही वो जो फ्लाई है अपना maggots वगैरह छोड़ देती है और उससे अटैक देखा जाता है। लेकिन ये जो jowar Stem Borer है वो एक महीने बाद इसका अटैक देखा जाता है। तो क्या है ये, and the damage persist up to emergence of the ear head. Ear head निकलने से पहले पहले ही इनका क्या है, इमरजेंस हो जाती है, इनके डैमेज जो है वो सामने आने लगते हैं। Central shoot wither load, wither leading to the dead heart, वापस वही कहानी घूम के कहाँ आ गई, डेड हार्ट पे ही, मतलब कोई पर्टिकुलर चीज़ सूख मर जाएगी, है ना, जो मेन स्टेम है वो खत्म होने लगेगा। और हम देखते हैं typically damage syndrome, bore holes are visible on the stem near the nodes. जो नोड्स होते हैं स्टेम के अंदर तो वहाँ हम देखते हैं होल्स देखे जाते हैं। Young larva crawl and feeds on tender folds leaves causing typical short holes. Short hole symptoms आपको अच्छे से याद होने चाहिए, किसके अंदर देखे जाते हैं, तो मैज, अ, मेज स्टेम बोरर या हम कह सकते हैं jowar स्टेम बोरर है, वहाँ देखे जाते हैं। शॉर्ट, अ, होल्स का मतलब क्या है, एकदम ऐसा लगेगा जैसे कि छेद कर दिया हुआ, तो पैरेलल लाइंस के रूप में इसके अंदर पत्तियों पे छेद देखे जाते हैं, है ना, मतलब होल्स देखे जाते हैं। तो वो कहाँ देखे जाते हैं, तो jowar या मेज स्टेम बोरर का जो अटैक होता है तो उसमें देखे जाते हैं। ओके, तो मतलब हर किसी इंसेक्ट के अंदर मैंने पर्टिकुलरली कुछ डेड हार्ड, हॉपर बर्न और ये शॉर्ट हो, शॉर्ट हो, अ, होल्स वगैरह, तो इस तरह से कुछ सिम्टम्स लिखे हैं ताकि आपको पर्टिकुलर याद रहे उस स्टेम के अ, उस पर्टिकुलर इंसेक्ट में क्या इंपॉर्टेंट था। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें affected parts of the stem may show internally tunneling caterpillars. अगर उनको तनों को अगर हम काट के देखें, है ना, उनकी शूट को अगर काट के फो-, खोल के देखें तो उसके अंदर से जो कैटरपिलर है वो मूव करता हुआ नजर आता है। ओके, तो इस तरह से हमने मेजर या कह सकते हैं मेन मेन बातों को कवर कर लिया किनकी, Cereal Crops के जितने भी इंसेक्ट थे उन सब की। ओके, तो ये था हमारा आज का वीडियो। तो अब तक आप समझ ही चुके होंगे कि मैंने किसी भी इंसेक्ट का कंट्रोल या मैनेजमेंट जो है उसको यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं किया है। अगर आप वो उनकी मैनेजमेंट वगैरह को पढ़ना चाहते हैं तो उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे जो pdf अवेलेबल है तो उसमें हर चीज़ काफ़ी डिटेल में दी गई है, आप उसे पढ़ सकते हैं। इस वीडियो को बनाने का मेरा मेन मोटिव यही था कि जो Cereal Crops के इंसेक्ट हैं उनको समराइज फॉर्म के अंदर अगर जा, आप जानना चाहें, मतलब कि अगर आप एग्जाम से पहले जल्दी से रिवाइज करना चाहें तो आप इस वीडियो के थ्रू से कर सकते हैं, क्योंकि हर इंसेक्ट के ऊपर डिटेल में ऑलरेडी यूट्यूब पे वीडियोस बन चुके हैं। तो इसलिए मैंने एकदम मैनेजमेंट और life cycle को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं किया, क्योंकि जो मेन मेन बातें हैं वही मैंने इस वीडियो के अंदर कवर की हैं। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित होगा। साथ में pdf के बारे में आपको बता ही चुका हूँ, और अगर आप जनरल agriculture की नॉलेज और क्वेश्चन आंसर्स में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। और इसी तरह की वीडियोस के लिए जुड़े रहिए Agricultural Studies से।